हर माँ बाप भाई बहन चाहता है कि उनके घर का चिराग अच्छी रोशनी दे। एक माँ बाप चाहता है कि उसका बच्चे को अच्छा रोजगार मिले, उसका बच्चा एक अच्छा नागरिक बने। पैसों की कमी के कारण अक्सर बच्चे गलत रास्तों पे चल पड़ते हैं। रोजगार ना होने के कारण बहुत भयंकर नतीजे मिलते हैं। कुछ लोग नशों में पड़ जाते हैं, कुछ लड़ाई झगड़े करते हैं, कुछ गरीबी की दलदल में फंस जाते हैं। याद रखिए, अगर आप गरीब हैं, इसके लिए दोषी आप खुद हैं, कोई और नहीं है। भगवान जी ने सबको दिमाग दिया है, सबको हाथ दिए हैं। अगर मेहनत करेंगे कुछ ना कुछ जरूर हासिल होगा। दिमाग से शुरू होता है कि आपको दिमाग यूज करना है, आपको समय के साथ चलना है। आज समय है कि जो उत्तर भारत के लोग बच्चों को विदेश भेज रहे हैं, क्या ये सही चीज है या ये गलत है? जो लोग आज विदेश जा रहे हैं, कनाडा पहुंच रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं, बच्चा दो चार लाख रुपया महीने तक कमा लेता है। इतने पैसे यहाँ पे सारी जिंदगी नहीं कमा सकते। बाहर जाने का फायदा भी है, नुकसान भी है। आपको आपके संस्कार नहीं मिल पाते, आप माँ बाप से दूर रहते हैं, भाई बहन आपके पास नहीं रह पाते। जो परिवार गरीबी के जंजलों में जकड़े हुए हैं, जो लोग गरीबी के चंगुल से निकलना चाहते हैं, उनके लिए एक शॉर्टकट मेथड है। आप पढ़ने का visa लेके विदेश जा सकते हैं। पढ़ाई के साथ आपको काम करने का समय मिलता है। उस काम करने में आप इतने पैसे कमा लेते हैं, अपनी फीस भी निकाल सकते हैं, अपने परिवार का ख्याल भी रख सकते हैं, अपने माँ बाप की खुशियां भी पूरी कर सकते हैं। अक्सर लोग visa नामंजूर करवा बैठते हैं। यदि आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ है तो एक बार हमें मिलिए। हमारे पास एक एक्सपर्ट टीम है जो visa रिफ्यूजल पे काम करती है। दो चार पांच बार आपने ट्राई कर लिया, आपको visa नहीं मिला, हमारे पास हर चीज का हल है। आपके क्यों visa रिफ्यूज हुआ, इस पॉइंट तक हम सबसे पहले पहुंचते हैं। visa नामंजूर होने का सबसे पहला कारण होता है आपकी पढ़ाई में नंबर कम है। यदि आपके मैथ में पचास नंबर से कम है तो आपको visa का हकदार नहीं समझा हो जाता। अक्सर जिनके पचास नंबर में से कम होते हैं, हम शर्त लगा के ऐसे लोगों का अप्लाई करते हैं। क्या होता है ये सारा सबका सारा सवाल, आपके जिस सब्जेक्ट में नंबर कम है आपको उसमें अप्लाई नहीं करना। आपको ऐसा कोर्स लेना है जिसमें मैथ नहीं चाहिए। आपके IELTS में बैंड कम है, आप पीटीई का पेपर दे सकते हो, आप टॉफल कर सकते हो, आप डुओलिंगो कर सकते हो, केल टेस्ट कर सकते हो। दुनिया में कई तरह के टेस्ट हैं। अकेला एक <coughs> IELTS का ही टेस्ट नहीं है जिससे आप कनाडा जा सकते हो। लोगों को वीजा अप्लाई करने के लिए पैसे शो करने पड़ते हैं। देखा जाता है लोग पैसे शो नहीं करते, प्रॉपर्टियां शो कर देते हैं, गोल्ड शो कर देते हैं, अपनी जमीन के कागज लगा देते हैं। आपकी जमीन से कैनेडियन एम्बेसी को कोई लेना देना नहीं है, उनको आपके बैंक अकाउंट से लेना देना है। याद रखिए, आज गरीब को कोई वीजा नहीं देना चाहता। आपको अपने आप को अमीर दिखाना है, आपको दिखाना है कि जो आपका पर्पज ऑफ विजिट है उसके लिए आप सक्षम हैं। आपका पर्पज ऑफ विजिट कनाडा में पढ़ने का है, दो साल का आपने कोर्स लिया था, दो साल की पढ़ाई के पैसे, दो साल के रोटी पानी के पैसे जिसको लिविंग एक्सपेंस बोला जाता है, ये पैसे आपके अकाउंट में होने चाहिए। यदि आपने दो चार पांच लाख रुपया ही शो करा है तो वीजा नहीं आने वाला। कम से कम पंद्रह से बीस लाख रुपया आपको बैंक अकाउंट में शो करना है तो आपको वीजा मिलेगा। अच्छे कोर्स का चुनाव होना भी बहुत जरूरी है। आपने किसी ऐसे कॉलेज यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर दिया जिसको पहले ही एम्बेसी द्वारा फ्लैग किया गया है, जिसके ऊपर चिन्ह लगे हुए हैं। अब कौन सा कॉलेज फ्लैग हो रखा है, कौन सा इंस्टीट्यूशन फ्लैग हो रखा है, हर किसी को नॉलेज नहीं होती। अक्सर अच्छे लोगों के वीजे नामंजूर हो जाते हैं और कम पढ़े लिखे, कम नंबरों, कम IELTS वालों के भी वीजा आ जाते हैं, क्योंकि उन्होंने तरीके से ढंग से अप्लाई किया हो गया होता है। लोग ओवर कॉन्फिडेंस होते हैं कि हमारे तो नंबर बड़े अच्छे हैं, बैंड बड़े अच्छे हैं, हमको तो दो साल का ही कोर्स चाहिए, ब्रैम्पटन में चाहिए, सरी में चाहिए। ऐसे लोगों के वीजा अक्सर नामंजूर होते हैं। आप अपने बाल खुद नहीं काट सकते। बहुत सारे लोगों को लगता है तो बहुत आसान काम है, हमारा रिश्तेदार भाई बहन छह बैंड ईच लेके चला गया, हम भी चले जाएंगे। अगर वीजा नामंजूर हो गया तो क्या करोगे? आपके छह महीने से साल खराब होगा, डेढ़ से दो लाख रुपया खराब होगा। मैं नहीं कहता आप हमारे पास ही आइए, आप एक बार बाजार में घूम के आइए, आपको पता चले क्या क्या तरीके से लोग आपको गाइड करेंगे। हम कॉलेज की फीस नहीं भरवाएंगे, हम पैसे लेंगे वीजा लगने के बाद। हमारी फीस, कॉलेज की फीस आपको वीजा लगने के बाद देनी है। ये धंधा है, ये कारोबार है, ये बिजनेस है विदेश में भेजने का। हमको सोशल वर्क नहीं कर रहे, हमें काम करना आता है। हम उसको भेजने के चैलेंज लेते हैं जो नहीं जा सकता। आपकी कोरोना के अंदर दुकान बंद हो गई, आपका कारोबार खत्म हो गया, आपको घाटा पड़ गया, आप सड़क पर आ गए। अब सोच रहे हैं कि बच्चे को बाहर भेज दें। चाहते हैं ना कि आप भी खुशहाल हो जाएं। सिर्फ स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर कॉल करके मुझे Chandigarh आके मिलिए। पंद्रह साल का तजर्बा है हमारे पास, हजारों लोगों को भेजा है। उनको भेजते हैं जो नहीं जा सकते। आपकी भी कोई ऐसी समस्या है, अभी कॉल करो और मुझे Chandigarh आके मिलो। धन्यवाद।